नमस्कार विद्यार्दिमीतरांू अज अपला DAY 1 मुझे English speaking learning करने साथटी English speaking सिकने साथी अज तुम्ही प्रत्यक्ष सुर्वात करतात आनी आज अपला डे 1st day आनी 1st day माद आपन सिकने राऊध 23 महतवाच टोपिक जाजनावे Part of the Speech आता लक्षेत गया, एकादी गोष्ट आपने आला का कराईची ये निर्ट समझुन गया, पार्ट ओद स्पीच मंजे नेम का काई, तब अपन एकादी जोओ बीडिंग बांद तास्तो, तिया बीडिंग चे वेगवेगले भगा आस्तत, थी बीडिंग वेगवेगले भागाननी मिलून, थी बीडिंग तायर होताशे, तस जेहुआ आपन एक आदा सेंटेंस है, सेंटेंस आपन बनवतास तो, त्या सेंटेंस ची सुद्धा वेगवेगडे भाग त्याटी कानियास साथ, त्या आपन शिक्ना रहोत। आपन जे काई बोलतो, जे काई आइक तो, जे काई लीतो, जे काई वास्तो, त्या मधे का आसता, त्या मधे सेंटेंस हैश आसता प। महें ये ये sentence का शेमुल बननता हासा हिख लखशागा। sentence कश मूल बंत, sentence बंत, words मूल, words make the sentence, sentence है sentence कश मूल बंत, sentence बंत, शब्दान मूल, words make the sentence, sentence मध्य काइसता sentence मध्य आसता शब्द, अथा लक्ष दिया, part of the speech अपलेला काशिक आईचे, करण शब्द, शब्दन मद या sentence है, sentence कशान मुढ बनत, तो sentence बनत शब्दन मुढ नियमक अपलेला प्राब्लेम का है तो, अपलेला प्राब्लेम यों तो sentence बनावत अन्ना, कुटला शब्द कुटे यूज कराईचा मुझे लक्षा दिया, वाक्या मधे अनुस्ते इंगलीश शब्द वापरले, तो sentence तायर होत नहीं, और ये काई तायर होत तो, तो it doesn't make a sense, sentence should make a sense, sentence ला एक विशिष्ट अर्थ आसाइला हुआ, तो अर्थ पूर्ण आसाइला हुए, और ते sentence, अर्थ पूर्ण बनावना साथ आपलेला शब्द योग्य क्रमाने वापरता याईला हवे, माता पुरश्ण बढ़तो, मा शब्द नेमके योग्य क्रमाने कशे वापराईचे, और वर्स, when we arrange the words in proper order, जहों आपन शब्द योग्य ठीकानी वापरतो, तेलास ता ग्रामर मन्ता, ग्रामर मन्जे काई, शब् पॉत्गानी दुजय काई, शब्द नेमके क्टला शब्द कुछे योज कराईचे, यहापलेला समझन फार्मातव पूर्णाे, और हाजर सम्झ्वूद गयाइचा असल, माजी त्या सेंटेंस सा पनेमका अर्थ नेमका काईनिक थो, त्या सेंटेंस माद शब्द नेमका अधा लग्षे दिया, हीजे काई sentence है, अधा हीजे काई sentence, यह sentence में यह words आसता, words यहकुन किती प्रकारच आसता, words आसता यहकुन 8 प्रकारच यह, there are 8 types of the word, how many words are there, type of the words are there, there are 8 type of the words in the English, यहकुन साधरणते 9 प्रकारच आसता, पनापन साधे विचार करना आता, 8 प्रकारच यह, 8 प्रकारच यह, शब्द, आसता, मंजे, part of the speech यह, ते किती यहकुन, तर ते यहकुन है 8, कोणकोंच यहते, the one is called noun, कोणकोंच यह लग्षा त्या, noun, first type is noun, second is pronoun, noun, noun, pronoun, the third is adjective, fourth is verb, fifth is called adverb, sixth is called preposition, prepositions, seven, conjunction, and last type is interjection, interjection, तर आशे, यहकुन शब्दान छे, हे 8 प्रकार, मंजे, हे 8 प्रकार, मंजे, यह, शब्द, यह, शब्दान सा, वर्गी करन के लिले, मंजे, आपण, यह, शेंटेंज, मादे, यह, कही, शब्दास त्या, यह, शब्द, एक ते noun, आस्तात, प्रोणों आस्ता, adjective आस्ता, verb object, आज़्या, वर्ब आस्ता, क्यों, preposition, क्यों, क्यों, interjection, क्यों, interjection आस्तात, मा, आपल लिए लावाक्या मादे, नेमका शब्द तो काई? नाव नेका प्रोनाव नेका अडजेटिव क्या वर्ब एका अडवर्बी है आपलेला ओलकता येन फारगर जासाई करन त्याचा वर्न त्या सेंटेंसा करद करदी मीनिंग काई होतो क्यों कुडला शब्दा आपन कुड़े वापर तो हे आपलेला समझेल याटिकानी आपन बगुया कहें जगा है सेंटेंस है सेंटेंस का शासाथ बगा है याटिकानी सेंटेंस फॉर एक्जम्पल वाव! सी रैन फास अप्टर द रेड बस कॉट अन कॉट इट सी रैन फास अप्टर द रेड बस and caught it. आता लक्षा दिया. Wow! She ran fast after the red bus. मुझे थी जोरात पडाली. कशे जमागे after the word. बच्च जमागे थी जोरात धावली and caught it. आनी थीने थी पकडली. काय पकडली थीने? थी बस थीने पकडली. Look at the next sentence. I am learning English in kite. मी kite मधे English इस शिकर आहे. Next बगवी आता डिकानी. Raju has gone to Mumbai. Raju Mumbai ला गेलेला आहे. Have you come here by bus? आता प्रश्न नहीं. Have you come here by bus? तु इते बस ने आलेला आहेत का? See, he is a good teacher. He is a good teacher. तो चांगला शिक्षक आहे. माजे बगा, ये जे पाच्स याटिकानी में तुमाल सेंटेंस दिले. ये सेंटेंस काशा नी बन लेले, ये सेंटेंस शब्दा नी बन लेले. प्रतिक सेंटेंस में शब्दा हे. आने हाजो शब्दा हे. ये शब्द एक त नाउने, प्रोनाउने, एडवर्बे, क्यों वो कंजंग्चन क्यों प्रेपुजिशन हे. त्या आपन याटिकानी शिक्षक न रग. त्या आपन याटिकानी आता क्यों याटिकानी शिक्षक न प्रोनाउने, रखन याटिकानी भर्बे. फास्ट आशब्द काये वगाश्ट, फास्ट आशब्द काये, इस अडवर्ब. तो आडवर्बे, अप्टर आशब्द प्रोने, दाशब्द दितर्मिनरे, रेर, अध्यक्टिवे, वितु माला जो नाउ प्राकर सांगितला, तो आषब्द याटिकानी, रेर काये वगाश्ट, रेरे काये अट्जेक्टिव, बस, बस काये, बस अटन आउन, बस यह नावने and is the conjunction and हाशब्द कंजंक्शने caught हाशब्द वर्बे आनि it हाशब्द प्रोणाउंसे मझे बगा यह वाक्या मझे प्रोणाउं किते आले ले दोन प्रोणाउंस आले ले मझे लख्षाद गया वाक्या मझे एका ता part of speech डबल सुद्धा यह शक्तो किती विड़ेश यह शक्तो we remember आस्तकाई ने का एक part of the speech पक्त एक दसील मनूँ तर लख्षाद यहाथा हे जे सेंटेंस है या सेंटेंस मदे जबल जबल नव यी प्राकार चे नव फ्राकार चे नव प्राकार चे जे काई part of the speech हे ते part of the speech यूज जाले ले जे नाउन हे ठीके नाउन कुट लाए बस प्रोनाउन कुट लाए स्री यानि इड त्यान अन्तर अडजेक्टिव अडजेक्टिव कुट लाए रेड बस ठीके रेड हे अडजेक्टिव हे ठीके नाउन्तर भर्ब कुट लाए भर्ब दोने रान अनी कौट ठीके नाउन्तर अडवर्ब अडवर्ब कुट लाए fast fast is a adverb and fast is a fast is an adverb अनि नाउन्तर कुट लाए कर नाउन्तर जे काई preposition after preposition आले ले conjunction यहाँ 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 आले ले आनि interjection wow it is an interjection वाव यह का अ़े वाव यह का ऑै वाव हे इंटरजेक्षेन मा आताा निमक लगश्द गिया आता आपन इह आटीकेशनी ये शब्द यह शब्द अपने ये ले ये शब्द कह demons? महले तू महला का शब्द अडिन्टिफाइ पहले पाई एक शब्द अड्जेक्टिव पनाश शक्तो तो शब्द कधी-कधी नाउन सुदास शक्तो अक्षा दिया एक शब्द भर पनाश शक्तो तो शब्द कधी-कधी नाउन पनाश शक्तो मझे शब्द जोई प्रेपोजिशन पनाश शक्तो कधी-कधी तो कंजंग्शन सुदास श ते समझुन यहाई अपलेला नियमक एखादा शब्द वाक्या में नियम याय लोगुंदेखित हeding कर दो यम्हें चेळानी काम करें शब्दकेट श्ब्द कर इक माई स काई, नाउन सो काई कामे, वर्ब सो काई कामे, प्रिप पोजीशनियम का काई काम करतो, यह आपने ला समझुन यह लाग ना रही, तिस समयलें साथी आपन एक एक पार्ट ओद स्पीज, त्या टीकानी भगना राउद, त्या टीकानी आपन शिक्ना रहुत.